सुल्तानगंज में बेखौफ अपराधियों ने सरेआम पुलिस को ठेंगा दिखाते हुए दोपहर ढाई बजे के समीप शहर के व्यस्तम जगह रेलवे स्टेशन से महज 200 मीटर की दूरी पर अवस्थित भागलपुर सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक में हथियार के बल पर लूट की बड़ी घटना को अंजाम दिया। नकाबपोश अपराधियों ने बस कुछ ही मिनटों में 30 लाख की डकैती कर डाली, जिससे पुलिस प्रशासन में खलबली मच गई है। शाखा प्रबंधक ने बताया कि पाँच से छह की संख्या में अपराधी काला कपड़ा और मास्क पहने बैंक के अंदर दाखिल हो गए। इस दौरान बैंक में प्रबंधक कैशियर के अलावा एक बैंककर्मी मौजूद था। बैंक में प्रवेश करते ही अपराधियों ने पहले शाखा प्रबंधक फिर कैशियर को अपने कब्जे में ले लिया। उसके बाद पूरी घटना को अंजाम दिया। लूट की घटना को अपराधियों ने महज पांच मिनट के अंदर अंजाम दे दिया। ऐसा प्रतीत होता है कि अपराधियों को पहले से ही रखे कैश और मोटी रकम की भनक लग गई थी। कैशियर के ऊपर जैसे अपराधियों ने बंदूक सटाया तो रोकने की कोशिश की, जिसके बाद उसकी पीठ पर बट से मारकर घायल कर दिया, जिससे वह पूरे तरीके से घायल हो गया। शाखा प्रबंधक की माने तो बैंक में सुरक्षा के दृष्टिकोण से एक भी गार्ड मौजूद नहीं था। वहीं बाहरी भाग में भी सीसीटीवी कैमरा नहीं लगा होने से अपराधियों को इसकी जानकारी पहले से ही थी। घटना की जानकारी मिलते ही पुलिस उपाधीक्षक डॉक्टर गौरव कुमार भी सुल्तानगंज पहुंचे और थाना अध्यक्ष के साथ मिलकर घटना की जानकारी ली। हालांकि पुलिस अभी कुछ भी बताने से बच रही है। भागलपुर की पुलिस जिला नौगछिया के इस्माइलपुर थाना क्षेत्र के कमलाकुंड गांव में पुलिस ने छापेमारी कर एक देसी बंदूक, दो देसी राइफल और छह जिंदा कारतूस के साथ एक महिला सहित दो अपराधियों को गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तार अपराधियों में इस्माइलपुर के फुलकिया गांव के रुपेश कुमार और कमलाकुंड के चानो यादव उर्फ चंदू यादव की पत्नी कुमकुम देवी है। जानकारी मिली है कि रुपेश यादव का पुराना आपराधिक इतिहास रहा है। वो नौगछिया थाना के राष्ट्रीय राजमार्ग पर हुए तुलसीपुर निवासी बाले यादव हत्याकांड मामले में भी नामजद आरोपी है। नौगछिया एसपी सुशांत कुमार सरोज ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बताया कि पुलिस को गुप्त सूचना मिली कि कमलाकुंड गांव में अपराधियों का एक बड़ा दल किसी बड़ी वारदात को अंजाम देने की मंशा से जमे हुए हैं। सूचना मिलते ही नौगछिया एसपी ने अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी दिलीप कुमार के नेतृत्व में परबत्ता, नौगछिया, गोपालपुर और इस्माइलपुर थानों के पुलिसकर्मियों को मिलाकर विशेष टीम का गठन अपराधियों की गिरफ्तारी को लेकर किया। पुलिस को देखते ही अपराधियों में भगदड़ मच गई और अपराधी भागने लगे, लेकिन मौके से ही पुलिस ने एक अपराधी रुपेश कुमार को गिरफ्तार कर लिया, जिसके बाद जब अपराधियों के ठिकाने की तलाशी ली गई तो पुलिस ने मौके से ही बड़ी मात्रा में हथियार बरामद किए। नौगछिया एसपी सुशांत कुमार सरोज ने कहा कि मामले को लेकर इस्माइलपुर थाने में प्राथमिकी दर्ज कर ली गई है। बिहपुर में पंचायत चुनाव के लिए प्रत्याशियों द्वारा नामांकन का पर्चा भरने का सिलसिला गुरुवार से प्रारंभ हो गया। पहले दिन बिहपुर प्रखंड के विभिन्न पंचायतों के अलग अलग पदों के 122 प्रत्याशियों ने नामांकन का पर्चा भरा। इसी कड़ी में बिहपुर जमालपुर पंचायत से मुखिया पद के लिए एक बार फिर अरुणा देवी ने नामांकन का पर्चा भरा। नामांकन के बाद मुखिया अरुणा देवी के प्रस्तावक महंत नवल किशोर दास ने डेन न्यूज से बात करते हुए कहा कि हैट्रिक तो वो पहले ही लगा चुके हैं, इस बार जीत का चौका लगाने के लिए उन्होंने नामांकन का पर्चा दाखिल किया है और जनता के आशीर्वाद से वो चौका लगाने में भी कामयाब होंगे।
हम सदैव करते आए हैं और विकास का काम करते रहेंगे। अनवरत खड़ा रहा जो अपने पथ पर, लाख मुसीबत आने में मिली सफलता जग में उसको, जीने में मर जाने में। आ, हम अपने कर्तव्य पथ पर आ, सेवा ही धर्म है, हम इस बात को अच्छी तरह से जानते हैं। हम धर्म से कभी डिगेंगे नहीं, अपने कर्तव्य पथ से कभी डिगेंगे नहीं। जनता की सदा सेवा करते आए हैं और जनता की सदैव सेवा करते रहेंगे। बिल्कुल चौका लग जाएगा, बिल्कुल चौका और छक्का लगते रहेगा। जनता हमारे साथ है। हम कोई भी शॉट जो खेलते हैं वो पूर्ण गंभीरता के साथ और धैर्य के साथ खेलते हैं। मेरा कोई भी शॉट बाउंड्री लाइन के पार ही जाता है। जनता हमारे साथ है, चौका लगेगा। जो विकास करता है उसको सदैव लगता है कुछ न कुछ कमी रह गई है और हमको लगता है कि बाजार से बमकाली स्थान होते हुए थाना धार तक एक नाला बनना जरूरी है, जिस काम में हम लोग लगे हुए हैं। हम मंत्री से भी संपर्क किए हैं, आदरणीय सम्राट चौधरी जी से, अपने विधायक से भी संपर्क किए हैं, अपने सांसद से भी संपर्क किए हैं, सबों से मिल करके, चूँकि ये मुखिया के बस की बात नहीं है, उसमें एक करोड़ रुपया लगभग फंड लगेगा, इसलिए हम उस नाले को अभी तक बना नहीं पाए हैं। हम सबों से संपर्क कर रहे हैं और सबों ने आश्वासन भी दिया है कि हम सब मिलकर के इस नाले को बना देंगे और बिहपुर जमालपुर की जो एक समस्या है, वो नाला वाली समस्या, उसको दूर किया जाएगा। छोटा मोटा नाला तो हम सब जगह बना दिए हैं, एक बड़ा नाला है, इसमें एक करोड़ रुपया के लगभग लगेगा, तो वो नाला भी बन जाएगा, उसमें हम लगे हुए हैं।
Bhagalpur ज़िले के नौगछिया अनुमंडल क्षेत्र के नारायणपुर व बिहपुर प्रखंड में आज से बिहार पंचायत चुनाव 2021 के नामांकन की शुरुआत हो गई। नामांकन के पहले दिन जिलाधिकारी सुब्रत कुमार सेन ने अनुमंडल कार्यालय पहुंचकर सभी विधि व्यवस्था का जायजा लिया। साथ ही सभी अधिकारियों व कर्मचारियों के साथ बैठक कर शांतिपूर्ण नामांकन व चुनाव संपन्न कराए जाने को लेकर कई तरह के दिशा निर्देश दिए। जिलाधिकारी सुब्रत कुमार सेन ने कहा कि जिस तरह से जगदीशपुर में शांतिपूर्ण ढंग से मतदान की प्रक्रिया करवाई गई है और कल मतगणना के बाद जगदीशपुर प्रखंड का चुनाव संपन्न हो जाएगा, उसी तरह से दोनों प्रखंडों में भी शांतिपूर्ण ढंग से चुनाव करवाने के लिए सभी तैयारियाँ हो चुकी हैं।
शुरू हो चुका है जिले में उसकी प्रक्रिया विभिन्न स्तरों पर चल रही है। जगदीशपुर में जैसे कल चुनाव संपन्न होना है, फिर कल से काउंटिंग है। उसी तरह नौगछिया अनुमंडल में भी नॉमिनेशन आज से दो प्रखंडों में शुरू है। अब अन्य प्रखंडों में भी जो निर्धारित समय है उस हिसाब से आगे की कार्रवाई होनी है। तो हम लोग उसी की समीक्षा के लिए आए थे। लगातार हम लोगों का निरीक्षण भी चल रहा है, कार्रवाई भी हो रही है। बिल्कुल शांतिपूर्ण तरीके से जो है हम लोग मतदान संपन्न कराएँगे।
बिहपुर प्रखंड के तेरह पंचायतों में 24 अक्टूबर को मतदान होगा। बिहपुर में पंचायत चुनाव के लिए प्रत्याशियों द्वारा नामांकन का पर्चा भरने का सिलसिला गुरुवार से प्रारंभ हो गया। बीडीओ सह आरओ सतीश कुमार ने बताया कि पहले दिन बिहपुर प्रखंड के विभिन्न पंचायतों के अलग अलग पदों के लिए 122 प्रत्याशियों ने नामांकन का पर्चा भरा। बिहपुर जमालपुर पंचायत से मुखिया पद के लिए अरुणा देवी, बिहपुर पूरब पंचायत से मुखिया पद के लिए बीबी यास्मीन एवं बभनगामा पंचायत से मुखिया पद के लिए रेणु कुमारी ने नामांकन का पर्चा भरा। बिहपुर प्रखंड में महिला, पुरुष व ट्रांसजेंडर समेत कुल तिरानवे हजार एक सौ छिहत्तर मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग करेंगे। नामांकन को लेकर सुरक्षा की चाक चौबंद व्यवस्था की गई थी। बिहपुर थानाध्यक्ष राजकुमार सिंह और इंस्पेक्टर अमर विश्वास पुलिस पदाधिकारी व बलों के साथ मुस्तैद नजर आए। इधर बीडीओ सह आरओ ने बताया कि नामांकन का पर्चा भरने की अंतिम तिथि 6 अक्टूबर है। उन्होंने सभी के लिए आदर्श चुनाव आचार संहिता व कोरोना प्रोटोकॉल का पालन करना आवश्यक बताया।
आज पंचायत निर्वाचन का नामांकन की प्रक्रिया चल रही है। आज दिनांक तीस नौ दो हज़ार इक्कीस को नामांकन की प्रक्रिया चल रही है और ये छः तक चलेगा। इस बीच में सार्वजनिक छुट्टी भी है दो तारीख और संडे रविवार को, लेकिन इससे नामांकन की तिथि प्रभावित नहीं होगी। नामांकन की तिथि तीस से छः अक्टूबर तक ही रहेगा।
तो इसको लेके जो कहा यह जा रहा है कि दो दिन बढ़ सकता है नामांकन की तारीख तो क्या उसमें क्या कंफ्यूजन है कहीं लोगों
नहीं नहीं, इसमें कोई कन्फ्यूज़न नहीं रखना है। नामांकन की तिथि तय है छः तारीख से ये तीस तारीख से लेकर छः तारीख तक।
और क्या व्यवस्था की गई है सर प्रखंड लेवल से आपके तरफ से?
प्रखंड लेवल में अलग अलग पदों के लिए अलग अलग काउंटर बनाए गए हैं और चूँकि अभी कोविड का समय है, इसलिए भीड़ को अलग करने के लिए हम लोग अलग अलग बिल्डिंग का भी चुनाव किए हुए हैं।
गुरुवार को बिहपुर पहुँचे डीएम सुब्रत कुमार सेन ने 2 अक्टूबर को लगने वाले मेगा कोरोना टीकाकरण अभियान की तैयारियों की समीक्षा करते हुए मौजूदा अधिकारियों को जरूरी दिशा निर्देश दिए। डीएम ने लोगों से 2 अक्टूबर को बढ़ चढ़कर अधिक से अधिक संख्या में टीकाकरण में पहुंचकर टीका लगाने की अपील की। उन्होंने कहा कि पहले डोज के साथ साथ दूसरा डोज लेने वाले टीकाकरण केंद्र पर आकर टीका ले ले। बीते 17 सितंबर को मेगा टीकाकरण अभियान में पूरे जिले में एक लाख पंद्रह हजार लोगों ने टीका लिया था। डीएम ने कहा कि 2 अक्टूबर को आयोजित होने वाले मेगा टीकाकरण अभियान में हम लोगों का लक्ष्य है कि जिले में इस आंकड़े को पार कर ले। प्रत्येक पंचायतों में 2 से 3 टीकाकरण केंद्र बनाया जा रहा।
इसके अलावा दो अक्टूबर को गांधी जयंती के दिन कोविड टीकाकरण का महाअभियान फिर से हम लोग आयोजित कर रहे हैं। सत्रह सितंबर को भी हम लोगों ने कराया था, उस दिन एक लाख पंद्रह हज़ार से ज़्यादा टीका हम लोगों ने एक दिन में लगवाया था। उसी तरह का अभियान दो तारीख को चलेगा और इसमें जो लोगों का सेकेंड डोज ड्यू है या जिन्होंने अभी तक प्रथम डोज नहीं लिया है, तो दोनों तरह के लोग जो है आकर के जो वैक्सीनेशन सेंटर है, प्रति पंचायत दो या तीन हम लोग बना रहे हैं, वहाँ आकर के वैक्सीनेशन करा सकते हैं। तो सभी लोगों से मेरी अपील है कि अगर सेकेंड डोज आपका ड्यू है तो आप निश्चित रूप से आकर के वैक्सीनेशन करा लें।